तो क्या आप भी Cricket Trading कर रहे हो? और क्या आपको भी नहीं मालूम कि back and lay ऑप्शन का क्या यूज है? तो गाइज मैं यहीं पे हूँ, कहीं दूर नहीं गया। चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लो, तभी बताऊंगा कि back and lay ऑप्शन को कैसे, ठीक है। तो देखो Cricket Trading में back and lay के दो ऑप्शन आते हैं। अब दोनों ही ऑप्शन का क्या यूज है इस वीडियो में हम बात करेंगे। उससे पहले मैं बता दूं कि आप क्रिकेट में कोई आपकी एक फेवरेट टीम होती है और कोई एक आपकी अनफेवरेट टीम होती है। जैसे कि मान के चलते हैं पंजाब किंग्स वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स का मैच है। मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू दिखाता हूं, जहां पे आप यहाँ पे back मतलब जो ब्लू कलर वाला है back वाला ऑप्शन है, और जो रेड कलर वाला है वो lay वाला ऑप्शन है। Back वाले ऑप्शन का मतलब ये होता है, जैसे सपोज करो पंजाब किंग्स आपकी फेवरेट टीम है, मतलब आपको पंजाब किंग्स पे पैसे लगाने हैं, तो आप यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे प्राइस है 2.06। इसका मतलब ये है कि अगर आप सौ रुपए इन्वेस्ट करोगे तो आपको दो सौ छह रुपए मिलेंगे। अगर यहाँ पे स्कोर होता, अगर मैं नीचे बता दूं कि जैसे दिल्ली कैपिटल का back वाला ऑप्शन आप देख रहे हो कि यहाँ पे 1.8 है, 1.8 है, इसका मतलब दिल्ली कैपिटल्स पे आपको मिलेंगे सौ रुपए के एक सौ नवासी रुपए। जी हाँ, इससे हमें ये पता चलता है कि जो हमारी फेवरेट टीम है वो है दिल्ली कैपिटल्स। क्योंकि फेवरेट टीम हम कैसे पता कर सकते हैं, तो सिंपल सा फंडा है, जिस टीम पे हमें सौ रुपए लगाने पे कम पैसा मिले अकॉर्डिंग टू दूसरी वाली टीम के, वो हमारी फेवरेट टीम है। अब मान के चलते हैं दिल्ली कैपिटल्स हमारी फेवरेट टीम है जिसको मैं विन करवाना चाहता हूं। अगर मैं दिल्ली कैपिटल्स को विन करवाना चाहता हूं, मैं तो सीधे जाऊंगा दिल्ली कैपिटल्स के back वाले ऑप्शन पे सौ रुपए लगाऊंगा। अगर दिल्ली कैपिटल्स जीतती है तो मुझे मिलेंगे एक सौ नवासी या एक सौ नब्बे रुपए। ठीक है, ये सिंपल फंडा आपने समझ लिया वाले ऑप्शन पे कि अगर हमें दिल्ली कैपिटल्स को जिताना है तो इसके back वाले ऑप्शन पे बाय करना है। सेम फंडा ऐसा ही है कि अगर आपको दिल्ली कैपिटल्स को हराना होगा तो आप कौन से ऑप्शन पे बाय करोगे, तो आप lay वाले ऑप्शन को चूज करोगे। जी हाँ, lay वाले ऑप्शन को चूज करोगे। जहां back वाले ऑप्शन में ये था कि आप जहां पे सौ रुपए लगा रहे थे वहीं पे एक सौ नवासी रुपए का प्रॉफिट हो रहा था। लेकिन अगर आप दिल्ली कैपिटल्स का lay वाला ऑप्शन बाय करोगे कि मतलब दिल्ली कैपिटल्स हारेगी तो आपको प्रॉफिट होगा, तो वहां पे क्या होगा, अगर आप दिल्ली कैपिटल्स के lay वाले ऑप्शन पे बाय करते हो तो आपको वहां पे सिर्फ नब्बे रुपए लगाने हैं और आपको प्रॉफिट कितना होगा, सौ रुपए। मतलब back का पूरा उल्टा है lay ऑप्शन। Back में जहां हम जिता रहे थे दिल्ली कैपिटल्स को, lay वाले ऑप्शन में हम दिल्ली कैपिटल्स को हरवा रहे हैं और जिता रहे हैं दूसरी टीम को, जो कि हमारी दूसरी टीम है पंजाब किंग्स। तो ये सिंपल सा फंडा था। इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल से बताया कि कैसे आप back और lay ऑप्शन का यूज कर सकते हो, back और lay ऑप्शन का क्या मतलब है, और अगर आप सौ रुपए लगाओगे इन्वेस्टमेंट के अनुसार तो आपको कितना कितना रिटर्न मिला होगा। अगर ये वीडियो जरा सी भी पसंद आती है तो एक छोटा सा लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और डिस्क्रिप्शन और कमेंट पिन में अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, उससे हमारे टेलीग्राम चैनल को जल्दी से ज्वाइन कर लो, क्योंकि मैच Prediction बिल्कुल आपको फ्री में आईपीएल 2024 बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कर रहा हूं कि कौन सी टीम मैच को जीतेगी, वो भी डिटेल वाइज कि कब आपको एंट्री लेनी है, कब आपको एग्जिट लेना है। लोग इसी चीज के आपको एक मैच के ढाई ढाई हजार रुपए ले रहे हैं, लेकिन मैं वो सारी चीज आपको बिल्कुल फ्री में दे रहा हूं। तो जल्दी से जाओ हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you दिल से, हम मिलेंगे।